इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं how to check the lounge access on your debit card और the credit card. कैसे आपको पता लगेगा क्या आपका debit card credit card lounge access के लिए यहाँ पे एलिजिबल है कि नहीं है, चाहे डोमेस्टिक Lounge Access हो या फिर इंटरनेशनल Lounge Access हो, आपकी Lounge Access की लिमिट कितनी है, कैसे आप लोग प्री बुक वगैरह करा सकते हैं Lounge Access को। तो गाइस ये सारी चीज जानने को मिलेगी आपको इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो देखिए गाइस, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो एवरेजली इंडिया में जो भी डोमेस्टिक Lounge Access होते हैं नॉर्मली उनकी जो एंट्री फीस होती है वो पंद्रह सौ रुपए के आसपास होता है एक पर्सन का। जी हाँ, तो जितने भी गाइस कार्ड नेटवर्क्स होते हैं, बैंक्स होते हैं, इन सारे Lounge Access के साथ में टाई अप करते हैं, जहां पे आपके वीजा कार्ड के ऊपर दो रुपए का डिडक्शन होता है, मास्टर कार्ड के ऊपर ट्वेंटी फाइव रुपीज का होता है और रुपए के ऊपर टू रुपीज का डिडक्शन होता है। अब गाइस इंडिया के अंदर ये जो तीनों ही कार्ड के नेटवर्क है, जो वीजा है, जो मास्टर कार्ड है, जो रुपे है, इन्होंने यहाँ पे different different kind of the lounge access के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है। तो गाइस अगर आप लोग सबसे पहले चेकआउट करना चाहते हैं कि हमारे इंडिया के अंदर कितने Lounge Access है जो इनके साथ में पार्टनरशिप में है, तो मैं तीनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एग्जाम्पल के लिए स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं वीजा ने यहाँ पे हमारे इंडिया के अंदर 50 से भी ज्यादा जो है लॉन्च के साथ में यहाँ पे पार्टनरशिप कर रखी है। और यहाँ पे आपको पर्टिकुलर जो है सिटी दिखेगी, लॉन्च का नेम दिखेगा, कौन से टर्मिनल के ऊपर है, टर्मिनल का नंबर क्या है, उसका एड्रेस क्या है, और ओपनिंग जो ऑपरेटिंग आवर्स होते हैं वो कितने हैं, या उसके अलावा कोई अगर रिमार्क्स वगैरह है तो वो चीजें भी यहाँ पे आपको दिखाई देगी। तो गाइस यहाँ पे चाहे डोमेस्टिक Lounge Access हो या फिर इंटरनेशनल हो, दोनों ही यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। इसी तरह से गाइस अगर मैं मास्टर कार्ड की बात करूँ तो मास्टर कार्ड की वेबसाइट के ऊपर कोई आपको लिस्ट तो नहीं मिलने वाली है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने सिटी वाइज बेसिकली बहुत अच्छा अरेंजमेंट कर रखा है। फॉर एन एग्जाम्पल अगर आप चेन्नई में चेक करना चाहते हैं तो जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको सिंपली तरीके से यहाँ पे टर्मिनल के साथ में Lounge Access कौन कौन से वो आपको देखने को मिल जाते हैं। इसी तरह गाइस हमारे इंडिया के रुपे कार्ड नेटवर्क ने भी जो है इंडिया के अंदर काफी सारे जो है लॉन्च के साथ में यहाँ पे पार्टनरशिप कर रखी है। तो अगर आप यहाँ पे सिंपली जो है कंट्री डालेंगे, उसके बाद में यहाँ पे अपनी सिटी वगैरह सेलेक्ट करेंगे तो ये अपने आप ही आपको सिंपली तरीके से बता देगा। साथ में गाइस रुपए की तो अच्छी बात ये भी है कि कौन सा कार्ड टाइप यहाँ पे चलने वाला है तो वो भी आपको बता देगा। जैसे स्क्रीन के सामने आप देख सकते हो रुपए सेलेक्ट और प्लेटिनम यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है। ऐसे गाइस यहाँ पे हर कार्ड के ऊपर अगर वीजा लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसके पास में लॉन्च का एक्सेस है, क्योंकि यहाँ पे कार्ड्स के अंदर भी आपको काफी सारे वेरिएंट्स मिलते हैं, जैसे वीजा प्लेटिनम वगैरह हो गया, मास्टर कार्ड के अंदर भी बहुत वेरिएंट होते हैं, और रुपए के अंदर भी मैंने बताया रुपए का बेसिक भी मिलता है, रुपए का सेलेक्ट भी मिलता है, प्लेटिनम भी मिलता है। तो आपको कैसे पता लगेगा कि आपके कार्ड के ऊपर या जो भी आपका Debit Card है चाहे Credit Card है वो एलिजिबल है कि नहीं है। तो देखिए गाइस उसको चेक करने के लिए सिंपली दो तरीके, आपको पहले पता होना चाहिए कि आपका कार्ड का वेरिएंट क्या है और उसके बारे में सिंपली आपको गूगल करना है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि मैं मान लीजिए मैं आईसीआईसीआई के बैंक के लॉन्च के एक्सेस की कार्ड की मैं लिस्ट निकालना चाहता हूं, तो जैसे मैं इनकी वेबसाइट के ऊपर जाऊंगा तो कहीं ना कहीं मेरे को एक लिंक मिल जाएगा जिसके अंदर उनके जितने भी कार्ड के वेरिएंट्स है जो कि एयरपोर्ट के लॉन्च के एक्सेस मिलते हैं उनकी पूरी की पूरी लिस्ट यहाँ पे बनी होगी।
Similar kind of the bank, जैसे कि मान लीजिए मैं एक्सिस बैंक की यहाँ पे निकालना चाहता हूँ, तो जैसे मैं गूगल करूंगा Axis bank lounge access list, तो यहाँ पे स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे पूरी पीडीएफ निकल जाएगी और सभी के अंदर कार्ड के वेरिएंट्स वगैरह सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई होती है। अब गाइस नॉर्मली क्या होता है, इन कार्ड्स के अंदर जो भी चाहे आपको वीजा मिला है, चाहे आपको मास्टर कार्ड मिला है या फिर रुपे मिला है, चाहे क्रेडिट कार्ड हो चाहे Debit Card हो, सबका एक जो है सेट अलग होता है। मतलब सब कार्ड के ऊपर ऐसा नहीं है कि सब कार्ड के ऊपर ही आपको डोमेस्टिक Lounge Access भी मिलेगा, सब कार्ड के ऊपर आपको इंटरनेशनल भी मिलेगा, प्लस कौन से किस सिटी के Lounge Access में आपको एक्सेस मिलेगा, ये सारी चीजें भी इसके अंदर टर्म्स एंड कंडीशन वाइज लिखी हुई होती है। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैं बताना चाहूंगा, मेरे पास मान लीजिए फ्लिपकार्ट का जो है बेसिकली एक्सिस credit card है, तो जिसपे आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ लिखा हुआ है चार complimentary lounge access per year मुझे मिलने वाले हैं। और ये कार्ड जो है सेट ए के अंदर आता है और सेट ए के अंदर यहाँ पे कौन-कौन से जो है लॉन्च के एक्सेस मिलेंगे तो उसकी लिस्ट यहाँ पे प्रॉपर तरीके से दी हुई है। इसी तरह यहाँ पे सेट बी के अंदर कौन-कौन से कार्ड्स आते हैं और उसके साथ में कौन-कौन से आपको लॉन्च के एक्सेस वगैरह मिलने वाले हैं, कितने मिलने वाले हैं, तो गाइस ये सारी चीजें इन पीडीएफ के अंदर प्रॉपर तरीके से मेंशन होती है। इसी तरह से जैसे मैं आईसीआईसीआई की बात करूं तो यहाँ पे भी सेम कहानी है। आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने यहाँ पे आपको कार्ड के वेरिएंट्स मिल जाएंगे कि कौन सा कार्ड है और उसके अंदर आपको टेबल वाइज जो है नीचे लॉन्च के नाम वगैरह, उनके एक्सेस वगैरह, ये सारी चीजें देखने को मिल जाती है। अब गाइस ये तो हो गया सिंपली पहला तरीका जहां पे आपको अपने कार्ड का जो है वेरिएंट डालना है, सिंपली तरीके से उसको गूगल करना है या पूरी इस तरह से आप किसी भी बैंक की लिस्ट निकाल सकते हैं। उसके अंदर प्रॉपर तरीके से जो भी यहाँ पे जो है कॉम्प्लीमेंट्री आपको एक्सेस वगैरह जितनी लिमिट्स वगैरह मिली होगी वो प्रॉपर तरीके से लिखी होगी और कौन-कौन से जो लॉन्च होंगे वो आपको एक्सेस करने को मिल जाएंगे, वो तरीके से सिंपल तरीके से यहाँ पे मेंशन होंगे। अब गाइस मैं बात करना चाहूंगा दूसरे तरीके की, जी हाँ, जो कि है एक ऑनलाइन तरीका। तो देखिए हमारे इंडिया के अंदर जितने भी Lounge Access है, फॉर एन एग्जाम्पल मैंने आप, अभी आप लोगों को यहाँ पे वीजा की जो है लिस्ट दिखाई थी, तो जैसे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं ये ऑलमोस्ट हमारे इंडिया के सारे यहाँ पे लॉन्च यहाँ पे कवर्ड है। तो इसके अंदर यहाँ पे मेजरली जो कंपनी यहाँ पे जो ऑपरेट करती है जिसका नाम है गाइस ड्रीम फॉक्स करके, जी हाँ, ये एक लिस्टेड कंपनी है और इंडिया के अंदर मोर देन जो है 54 से भी ज्यादा जो ऑपरेशनल जो लॉन्चेस है वो इन्हीं के पास में है। मतलब किसी भी एयरपोर्ट के ऊपर चल जाइए आपको इस कंपनी का यहाँ पे Lounge Access वगैरह देखने को मिल जाएगा। नाम आपको ये नहीं दिखेगा क्योंकि इन्होंने कई सारे Lounge Access के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है, एनक्लाम करके है, तो ऐसे बहुत सारे आपको लॉन्चेस के इस तरह के नाम दिख जाएंगे। अब गाइस आपको चेक कैसे करना है, इनकी ना ऑनलाइन वेबसाइट है, ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। गाइस जैसे इस वेबसाइट के अंदर आप लॉगिन करेंगे अपने मोबाइल नंबर के साथ में, ऊपर टॉप के ऊपर ही आपको एक ऐड कार्ड का सिंपली तरीके से ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब गाइस यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना जो भी कार्ड है उसकी डिटेल सिंपली तरीके से इंसर्ट करनी है। गाइस जैसे ही यहाँ पे आप अपने कार्ड की डिटेल्स डालेंगे, जैसे कि कार्ड नंबर होगा, एक्सपायरी डेट्स वगैरह हो गई, उसका सीवी नंबर हो गया, प्लस यहाँ पे आपको एक दो रुपए जो है डिडक्ट करवाने पड़ेंगे जो कि एक नॉन रिफंडेबल हो गए। तो जैसे गाइस आप क्लिक करेंगे इसके ऊपर तो ये ऑटोमेटिकली अगर आपका कार्ड यहाँ पे वैलिड होगा, अगर वो कार्ड यहाँ पे जो है Lounge access के लिए एप्लीकेबल होगा तो ऑटोमेटिकली आपको रीडायरेक्ट कर देगा, आपको सिंपली ओटीपी डालना है और दो रुपए का सिंपली तरीके से यहाँ पे आपका डिडक्शन हो जाता है। लेकिन गाइस कार्ड डालने के बाद में अगर आपको इस तरह की वार्निंग दिखाता है your card is not supported for the digital access on this app, please try another card, तो there is a maximum chances हो सकता है आपके कार्ड के ऊपर जो है लॉन्च फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल ना हो। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आपके कार्ड के बेनिफिट्स के अंदर ये चीज लिखी हुई है कि आपको लॉन्च का एक्सेस मिलेगा और इस ऐप के ऊपर या इस एप्लीकेशन के ऊपर आपको इस तरह का एरर का मैसेज दिख रहा है, इसका ये मतलब नहीं कि आपको लॉन्च का एक्सेस नहीं मिलने वाला है। ये हो सकता है बेसिकली जैसे मैंने बताया कि ये केवल कुछ ही कार्ड को यहाँ पे सपोर्ट करता है। तो अगर आपका कार्ड ने यहाँ पे ड्रीम फॉक्स के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है जिसके मैक्सिमम लॉन्चेस है इंडिया के अंदर, तो डेफिनेटली यहाँ पे आपका कार्ड ऐड हो जाता है और दो रुपए डिडक्ट होके यहाँ पे आपका कार्ड जो है इसके अंदर सेव हो जाता है। फिर गाइस जैसे आप अपने कार्ड वाले सेक्शन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आप स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं जैसे कि मेरा फ्लिपकार्ट का एक्सिस बैंक का यहाँ पे Credit Card मेरे यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब गाइस जैसे यहाँ पे मैं डिटेल्स के ऊपर क्लिक करूंगा तो ये मुझे ऑटोमेटिकली बता देता है कि मेरे कार्ड के ऊपर केवल डोमेस्टिक लॉन्च का जो है एक्सेस मुझे मिल पाएगा और ये पूरे साल भर के अंदर चार विजिट मेरे को यहाँ पे जो है अलाउ करता है। साथ में गाइस यहाँ पे आप जैसे ब्राउज के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपको बताएगा कि कहाँ कौन सी लोकेशन के ऊपर कौन से एयरपोर्ट के जो Lounge Access है वो यहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हैं। तो सिंपली तरीके से यहाँ पे इसने पूरी मुझे लिस्ट वगैरह भी निकाल के दे दी है। प्लस ये ऑनलाइन बुकिंग कैसे होता है उसके ऊपर एक अपना पूरा सेपरेट वीडियो होगा। बस ये यहाँ पे साइट यूज करने का मेरा पर्पस ये था ताकि मैं आप लोगों को यहाँ पे बता सकूं कि यहाँ पे आप किसी भी कार्ड को ऐड करवा सकते हैं और अगर आपका दो रुपए का डिडक्शन होगा तो ये सिंपली तरीके से आपको एक अल्टीमेटली समरी बता देगा कि कितने लॉन्च की विजिट जो है आपके कार्ड के ऊपर एप्लीकेबल है, प्लस आपका कार्ड यहाँ पे एलिजिबल है कि नहीं है। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए और इस पे मैं जल्दी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। अगर आपको Lounge Access में जो है क्यूआर कोड के साथ में एंट्री वगैरह चाहिए तो किस तरह से आप यहाँ पे अवेल वगैरह कर सकते हैं। Thank you guys, thank you very much.